Hello everyone, this is Aman Jha, your GS faculty from Pratibha Pathshala. मैंने आपको पिछले वीडियोस में ब्रिटिश एक्सपेंशन, जो expansion of British and consolidation of its power के बारे में जो मैं आपको बताया था, उसका ये फोर्थ पार्ट है। पिछले वीडियो में मैंने आपको हैदर अली तक के इंट्रोडक्शन के बारे में, जो हैदर अली का पूरे ब्रिटिश कॉलोनियल पॉलिसीज़ के दौरान जो इंट्रो होता है उसके बारे में मैंने आपको बताया। नाउ उसके बाद मैसूर की जो फ्यूचर है वो कैसे डिज़ाइन होती है, कैसे उसके फ्यूचर के इवेंट्स ऑर्गेनाइज्ड होते हैं, उसके ऊपर एक ब्रीफ डिटेल्ड इंफॉर्मेशन और फैक्ट्स के साथ मैं आया हूँ। ठीक है, इस पूरे वीडियो में मैं आपको मैसूर के जितने वॉर्स और कैसे कैसे फाइनली मैसूर को एक्वायर करता है ब्रिटिश पावर, उसके ऊपर ये पूरा एक वीडियो रहेगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले कि आखिर मैसूर की जो एक्विजिशन है वो प्रोसेस पूरी कंप्लीट होती कैसे है। ठीक है, तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि हैदर अली एक बहुत ही इफेक्टिव लीडर, जिनकी जो सूझबूझ और स्ट्रेटजीज के जो बेसिस पे उन्होंने मैसूर डायनेस्टी को एक अच्छा खासा पावरफुल एम्पायर में कन्वर्ट किया। नाउ इंग्लिश की नज़र, जो ब्रिटिशर्स थे उनकी नज़र मैसूर पे भी पड़ती है अपनी कॉलोनियल एक्टिविटीज़ को फैलाने के लिए। ठीक है, नाउ आप देखिए एक ट्रीटी करते हैं वो निज़ाम ऑफ हैदराबाद के साथ, जो हैदराबाद के निज़ाम है उनके साथ एक ट्रीटी करते हैं 1766 में कि ठीक है आपके साथ हम लोग रहेंगे, आपको हम हैदर अली के अगेंस्ट प्रोटेक्शन देंगे, लेकिन उसके लिए आपको हमारे सपोर्ट में, हमारा जो सब्सिडरी अलायंस सिस्टम है उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, हमारे साथ रहना पड़ेगा, पूरी इंग्लिश के प्रोटेक्शन में आपको रहना पड़ेगा। ठीक है, निज़ाम के एक्सेप्टेंस के बाद जो पूरा जो नॉर्दर्न सरकार है, आप देखिए जो नॉर्दर्न सरकार रीजन है मैसूर का, जो, जो हैदराबाद के आसपास का रीजन आप देखिएगा, तो पूरा नॉर्दर्न सरकार जो का जो रीजन है वो क्या कहते हैं उसको ब्रिटिशर्स अपने अंडर लेते हैं इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग में। ठीक है, किस किस डर की वजह से कि आपको हम हैदर अली से प्रोटेक्शन देंगे। आप देखिए ब्रिटिशर्स की हमेशा से ये टेंडेंसी रही है कि वो डर को एक पिक्चराइज करके वो अपने हर मोटिव्स को जो है यूटिलाइज करते थे। ठीक है, नाउ जो हैदर अली के आप डिस्प्यूट्स देखिए तो नवाब ऑफ आर्कोट, आर्कोट के जो नवाब थे उनके साथ भी डिस्प्यूट्स थे और मराठास के साथ तो थे ही थे बाउंड्री और टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स जो मैंने पिछले वीडियोस में अभी आपको बताए थे। नाउ यहाँ पे अलायंसेस के फॉर्मेशन देखिए आप, निज़ाम, जो निज़ाम थे आपको, ठीक है, हैदराबाद के मराठा और ब्रिटिशर्स एक कंबाइंड अलायंस बनाते हैं, किनके अगेंस्ट, हैदर अली के अगेंस्ट। नाउ यहाँ पे हैदर अली अपनी स्ट्रेटेजी चलते हैं और मराठास को अपने फेवर में लेते हैं और जो निज़ाम को भी प्रॉमिस किया जाता है कि आपको अपनी शेयर ऑफ टेरिटरीज मिलेगी। इसी, इसी स्ट्रेटेजी के तहत वो जो है इन दोनों को ब्रिटिश के अलायंस से हटाते हैं, ब्रिटिश के अलायंस से हटाते हैं और अपनी तरफ ले आते हैं। ठीक है, और फिर निज़ाम के साथ मिलकर नवाब ऑफ आरकोट को नवाब जो आरकॉट के थे उन पे हमला करते हैं। यहाँ पे हैदर अली को एक अच्छी खासी जीत मिलती है। ये वॉर एक साल तक चलता है, ठीक है, without any conclusion. Now please important है, हैदर अली यहाँ पे जीतने के लिए जो जीत मिलती है उन्हें, उसके लिए जो उनकी एक इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी जो रही थी वो सडनली अपनी इसी वॉर के दौरान अपनी स्ट्रेटेजी को चेंज करते हैं। मैंने आपको बताया हैदर अली एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक और सूझबूझ वाले जो क्या कहते हैं, कह सकते हैं रूलर थे, ठीक है। इन्होंने अपनी स्ट्रेटेजी में चेंज लिया और सडनली मद्रास के गेट पे पहुँच जाते हैं और एक केओस क्रिएट हो जाता है वहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे इंग्लिश को हार का सामना करना पड़ता है और ब्रिटिशर्स को मजबूर करते हैं वो एक ट्रीटी साइन करने के लिए। इस ट्रीटी में उन्हें एक ह्यूमिलिएशन फील होता है और यहाँ पे ट्रीटी ऑफ मद्रास इंपॉर्टेंट है। जो ट्रीटी ऑफ मद्रास था जो हैदर अली और ब्रिटिशर्स के बीच में साइन किया गया था वो था 1769 में। इंपॉर्टेंट है ये ईयर, आप ध्यान में रखिए, अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर में treaty of <coughs> sorry treaty of Madras sign किया गया। किस किस के बीच में? हैदर अली और ब्रिटिशर्स के बीच में। नाउ हैदर अली को ब्रिटिश जो ब्रिटिशर्स थे वो प्रॉमिस करते हैं कि आपको आपके किसी भी वॉर में इसी ट्रीटी के अकॉर्डिंग हम आपको मदद करेंगे, ठीक है, जितने भी कहीं भी वॉर होगा तो ब्रिटिशर्स आपकी हेल्प में आएँगे। नाउ यहाँ पे आपको पता है ब्रिटिशर्स अपनी ट्रीटी को कभी भी प्रॉमिस को पूरा नहीं रखते थे, ठीक है। नाउ 1771 में हैदर अली पे मराठास अटैक कर देते हैं और ब्रिटिशर्स उन जो हैदर अली की जो मदद करने से मना कर देते हैं। यहाँ पे हैदर अली का कहना होता है कि आपने अपने ट्रीटी को फॉलो नहीं किया, हमें जब जरूरत पड़ी आपने अपने वादे के मुताबिक हमें हेल्प नहीं किया, और ये हैदर अली को एक अच्छा खासा नाराजगी करने वाला जो इंसिडेंट था, ठीक है। नाउ हैदर अली को इस, इसी टेन्योर में फ्रेंच अथॉरिटीज, फ्रेंच की तरफ से हेल्प मिलना शुरू हो जाता है। फ्रेंच लोगों से उसकी नज, उनकी नज़दीकियां बढ़ जाती हैं। फ्रेंच से जितने आर्म्स एम्यूनिशंस हैं वो फ्रेंच से ही लेना पसंद करते थे बजाय ब्रिटिशर्स के एम्यूनिशंस के, ठीक है, क्योंकि फ्रेंच जो एम्यूनिशंस और जो आर्म्स थे उस पर वो बिलीफ ज़्यादा करते थे। नाउ इस जो नज़दीकियां थी उनकी फ्रेंच अथॉरिटीज से, ये कहीं ना कहीं इंग्लिश जो ब्रिटिशर्स थे उनके लिए चिंता की बात थी, और इसी चिंता को ध्यान में रखते हुए उन्होंने इस, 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 इस इंसिडेंट को अपनी जो चिंता को ख़त्म करने के लिए वो हैदर अली पे अटैक करने का दोबारा सोचते हैं। नाउ यहाँ पे आप देखिए ब्रिटिशर्स ने नाउ माहे पे, माहे जो एक फ्रेंच टेरिटरी थी, माहे पे ब्रिटिशर्स ने अटैक कर दिया अपने अंडर एक्वायर करने के लिए। नाउ जहाँ तक कि जैसे कि फ्रेंच लोग हैदर अली के प्रोटेक्शन में थे, इस अटैक को हैदर अली पर्सनल लेते हैं, ठीक है, इस अटैक को हैदर अली पर्सनल लेते हैं। नाउ आगे बढ़ते हैं, इस वॉर को आगे बढ़ते हुए नाउ देखिए एक एंटी इंग्लिश अलायंस बनाते हैं, किस किस के साथ, मराठास और निजाम के साथ। यहाँ पे स्ट्रेटेजीज में थोड़ी सी कन्वर्जन होती है। आप देखिए कर्नाटिक पे अटैक करते हैं और आरकॉट को, जो आरकॉट को पूरा कैप्चर कर लेते हैं, ठीक है। नाउ कर्नल बिली सत्रह सौ इक्यासी जो इंग्लिश फोर्सेस थी जो आर्कॉट को डिफेंड कर रही थी उसको हराती है, सत्रह सौ इक्यासी की बात है। नाउ जो अब आयर कूट थे उन्होंने स्ट्रेटेजी को रिवाइज किया और, और इन्होंने मराठा और निजाम को हैदर के साइड से हटा के अपनी साइड ले लेते हैं। नाउ यहाँ पे जो सर आयर कूट थे उनकी स्ट्रेटेजी चेंज होती है और वो इन दोनों जो फोर्सेस को हैदर अली की साइड से हटा के अपनी साइड ले लेते हैं और हैदर अली को हराते हैं पोर्टो। प्लीज इंपॉर्टेंट है, पोर्टो में हराया जाता है नवंबर सत्रह सौ इक्यासी में ही, ठीक है, नवंबर सत्रह सौ इक्यासी में हराया जाता है। लेकिन हैदर अली दोबारा से अपनी फोर्सेस को रिग्रुप करते हैं और वापस से अपनी सारी टेरिटरीज को वापस से एक्वायर करते हैं। नाउ आगे बढ़ते हैं इसके ऊपर ही कि अगला क्या था, ट्रीटी ऑफ मैंगलोर इंपॉर्टेंट है। ये सब ट्रीटीज आप ध्यान में रखिए, मैसूर की ट्रीटीज जितनी भी हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। ट्रीटी ऑफ मैंगलोर कब साइन किया गया था? दिसंबर, जब दिसंबर सात सत्रह सौ बयासी में हैदर अली की कैंसर से डेथ हो जाती है। नाउ अब ये कंट्रोल आता है टीपू सुल्तान के हाथ में, जो कि उनके बेटे थे, ठीक है। टीपू सुल्तान जो है इस वॉर को, जो वॉर चल रहा था, ठीक है, हैदर अली और ब्रिटिशर्स के बीच में, इसको कंटिन्यू रखते हैं। करीब एक साल तक बिना किसी कंक्लूजन के ये वॉर चलता रहता है, ठीक है। नाउ सत्रह सौ चौरासी में ये फाइनली लोग डिसाइड करते हैं कि इसका कोई कंक्लूजन निकल नहीं रहा है, चलिए आपस में बैठ के एक ट्रीटी साइन कर लेते हैं। That was the treaty of Mangalore. सत्रह सौ चौरासी में ये ट्रीटी साइन की गई, ठीक है। सभी दोनों ही पार्टीज ने अपने प्रिजनर्स को एक्सचेंज किया और फाइनली एक पीस सेटलमेंट होता है। नाउ लेकिन यहां पे डिस्प्यूट खड़ा होता है कहां पे, टीपू सुल्तान और ट्रेवेनकोर। ट्रेवेनकोर जो था उस टाइम में ब्रिटिश सेटलमेंट के अंडर में आता था। ब्रिटिश सेटलमेंट के प्रोटेक्शन एक, एक कह सकते हैं अलायंस के एग्रीमेंट के एक ट्रीटी के तहत वो उसकी प्रोटेक्शन के अंडर में आता था। नाउ ट्रेवेनकोर यहाँ पे एक जो उसका रूलर है, दो आ, कुछ आ, अपनी एक्टिविटीज को करता है इंप्लीमेंट। क्या करता है वो, जलकोटल और कैनेनोर को खरीद लेता है वो डच अथॉरिटीज से। नाउ यहां पे इन दो जगहों को खरीदने का मतलब है टीपू सुल्तान की सोवरेनिटी को चैलेंज करना, क्योंकि वो दोनों ही रीजन टीपू सुल्तान के अकॉर्डिंग उनके एम्पायर का एक हिस्सा थे और इसी सोवरेनिटी का जो ब्रेक करने का जो प्रोसेस की वजह से टीपू सुल्तान ट्रेवेनकोर पे अटैक करते हैं। इंपॉर्टेंट है, कोचिन जो था फ्यूडेटरी था, एक आ, कह सकते हैं उसी का एक एम्पायर का पार्ट था, तो ये कहीं ना कहीं एक डायरेक्ट चैलेंज लेते हैं टीपू सुल्तान अपनी सोवरेनिटी पे, ठीक है। अप्रैल 1790 में, इंपॉर्टेंट है, अप्रैल 1790 में टी-, टीपू त्रावणकोर पे एक वॉर डिक्लेयर कर देता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो प्लीज इंपॉर्टेंट है, अप्रैल 1790 में टीपू त्रावणकोर पे वॉर डिक्लेयर कर देता है। नाउ जो ब्रिटिशर्स थे वो त्रावणकोर के साइड ले लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे वो एक मौके की तलाश में थे ही कि कहाँ टीपू सुल्तान को हमें अपनी वॉर की चपेट में लाके हमें उनसे एक ट्रीटी साइन करवाने को। नाउ इंपॉर्टेंट है, जो 1790 है टीपू ने ब्रिटिशर्स को हराया। प्लीज इंपॉर्टेंट है, इनिशियल स्टेज पे टीपू सुल्तान ने ब्रिटिशर्स को हराया। जनरल मिडोज के अंडर जो इंग्लिश फोर्सेस थी उसके अंडर में जो फोर्सेस थी ब्रिटिशर्स को टीपू सुल्तान ने हराया। और लेकिन यहाँ पे बाद में कॉर्नवालिस, कॉर्नवालिस जो है इस लीडरशिप को टेक ओवर करते हैं और अंबूर धीरे-धीरे वो अंबूर से लेके फिर वेल्लोर और फिर बाद में बैंगलोर तक को कैप्चर करते हैं। इंपॉर्टेंट है ये इंसिडेंट है मार्च 1791। मार्च 1791 तक ये, ये रीजन्स उन ब्रिटिशर्स के अंडर में आ चुके होते हैं, ठीक है। और फिर वहां से सेरिंगापट्टनम, नाउ कोयम्बतूर जो है, कोयम्बतूर में भी दोबारा ये अटैक करते हैं, बट इनकी बीच-बीच में कई सारे एक इंटरवल्स पे हार होती है, लेकिन फाइनली मराठास और निजाम की मदद से एक सेकेंड अटैक्स पे जब श्रीरंगपट्टनम में जब दोबारा अटैक होता है तो वो जो ब्रिटिशर्स हैं एक कंप्लीट हार का सामना करना, हार की, अ, एक हराते हैं टीपू सुल्तान को। टीपू सुल्तान को एक बड़ी हार देखनी पड़ती है और उन्हें इस हार के बाद एक ट्रीटी साइन करनी पड़ती है। That was the treaty of Mangalore. Important है ये ट्रीटी ऑफ मैंगलोर, ठीक है, treaty of Seringapatam, sorry treaty of Seringapatam, ठीक है, ट्रीटी ऑफ सेरिंगापट्टनम, सेरिंगापट्टनम ये साइन हुआ था 1792 में, ठीक है। करीब करीब आधे से ज्यादा मैसूर की जो टेरिटरीज थी उसे एक्वायर कर लिया जाता है, ठीक है। मराठास को, मराठास को तुंगभद्रा रीजन के जितने ट्रिब्यूटरीज थे उसके आसपास के रीजन मिल जाते हैं, ठीक है। ब्रिटिशर्स को अपने जो आप देखिए बरहामाल, दिंदुगुल और मालाबार जो है जितने रीजन थे वो चले जाते हैं ब्रिटिशर्स के अंडर में। निजाम को कुछ अपनी ट्रिब्यूटरीज जैसे कि कृष्णा रिवर से लेके आपको कुछ पेन्नार रिवर तक के जो रीजन्स थे वो निजाम को दे दिए जाते हैं। तो इसी तरह से आप, आप आगे देखिए उस ट्रीटी के हिस्से को आप देखिए, जो हाफ ऑफ द वॉर जो था, आप देखिए तीन करोड़ रुपए, तीन करोड़ रुपए का जो वॉर जो लॉसेस है उसकी भरपाई टीपू सुल्तान से करवाई जाती है। आधा जो रकम है वो इंस्टेंट पे करना पड़ता है, लेकिन आधे से ज्यादा जो रकम है उसको बाद में इंस्टॉलमेंट पे पे करना होता है। उसके लिए ब्रिटिशर्स टीपू सुल्तान के बेटों को, दो बेटों को अपनी हिरासत में रख लेते हैं एज अ, एज अ गारंटी, ठीक है। नाउ आगे बढ़ते हैं, इसके आगे सत्रह सौ बिरानवे से सत्रह सौ निन्यानवे, 1792 से 1799 का जो पीरियड रहा वो एक, अ, कह सकते हैं, अ, वहाँ पे कोई खास टर्बुलेंस देखने को नहीं मिला, क्योंकि सभी अपनी अपनी जो नुकसान अपने अपने वॉर एफर्ट्स को दोबारा से स्ट्रेंथन करने में लग गए। लेकिन इसी बीच में टीपू सुल्तान ने वापस से अपने सारे प्रॉब्लम्स दूर किए, अपने जितने भी जो जितने भी लोन्स चुकाने थे ट्रीटी के अकॉर्डिंग, जितने भी वॉर की जो लॉसेस चुकाने थे वो पे करते हैं, अपने दोनों बच्चों को छुड़ाते हैं और फाइनली ये एक स्टेबल स्टेट में रहता है इस बीच में। लेकिन सत्रह सौ छियानवे वोडियार डायनेस्टी का जो वोडियार डायनेस्टी के जो किंग थे वो जब मर जाते हैं तो उनके बेटे को टीपू सुल्तान बोलते हैं नहीं ये नहीं बैठेंगे because he is not an able ruler, यहाँ का सुल्तान अब से मैं हूँ, ठीक है। यहाँ पे ब्रिटिशर्स को एक अपॉर्चुनिटी मिल जाता है फिर से एक टीपू सुल्तान के अगेंस्ट वॉर डिक्लेयर करने का। 1798 में जब लॉर्ड वेलेजली, इंपॉर्टेंट है, सर जॉन आयर को जब लॉर्ड वेलेजली टेक ओवर करते हैं as a governor general, Tipu की इंडिपेंडेंस को वो खत्म करना चाहते हैं, ठीक है, वो उन्हें सब्सिडरी अलायंस के तहत पे अपने अंडर में लेना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे टीपू सुल्तान वॉर में जाना ज्यादा प्रेफर करते हैं, ठीक है। 1799 अप्रैल 17 वॉर की शुरुआत होती है और 1799 मई 4 को ये वॉर खत्म होता है। इंपॉर्टेंट है ये मैसूर वॉर का ये एक चौथा चरण जो चल रहा था, आप देखिए Tipu Sultan defeated by English general Stewart. यहाँ पे टीपू सुल्तान की हार होती है पहले स्टुअर्ट और दूसरी बार जनरल हैरिस। दूसरी जो पॉइंट पर हार होती है वो है जनरल हैरिस से। टीपू सुल्तान जो है अपनी बैटल फील्ड में, यहाँ पे आप देखिए दोबारा से मराठास और निज़ाम की हेल्प से ब्रिटिशर्स ने मैसूर वॉर जीत लिया, चौथा वार भी, ठीक है। नाउ यहाँ पे टीपू सुल्तान ने तो अपनी जान दे दी लड़ते हुए बैटल फील्ड पे, ठीक है। इस बैटल फील्ड में जो जब लड़ाई खत्म होने के बाद जो उनकी फैमिली थी, ठीक है, उनको इंटर्न एक इंटर्न कर दिया गया वेलोर में, वहां पे एक फिक्स अमाउंट देखिए उनको शिफ्ट कर दिया गया। और जो हिंदू रॉयल फैमिली वोडियार डायनेस्टी की थी उन्हीं का एक जो माइनर सन था, नाम was, his name was Krishna Raja three, I think Krishna Raja three, उनको प्लेस कर दिया गया थ्रोन पे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। <coughs> नाउ अब देखिए जब ये फाइनल वॉर होता है Anglo Mysore वॉर, जिसके बाद टीपू सुल्तान की डेथ हो जाती है। नाउ यहाँ पे जो मराठा को ऑफर किया जाता है सुंडा और हांडपुली डिस्ट्रिक्ट मराठास को, ये एक ऐसे डिस्ट्रिक्ट थे जो कहीं से भी प्रॉफिटेबल नहीं थे, मराठास इसे कंप्लीटली रिजेक्ट करते हैं इस ऑफर को, ठीक है। नाउ इसके बाद जो निजाम को कुछ ऑफर डिस्ट्रिक्ट किए जाते हैं वो देखिए आप, नाउ गुडी और गुरमकोंडा, प्लीज दो इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इनको ऑफर किए जाते हैं, लेकिन Nizam as a part of subsidiary alliance ये इनका, इनका ऑब्जेक्शन करने का कोई वो भी पावर था भी नहीं, और इसलिए ये जो भी इन, इन्हें डिस्ट्रिक्ट्स ऑफर किए जाते हैं वो इन्हें एक्सेप्ट करते हैं। और जितने भी प्रॉफिटेबल डिस्ट्रिक्ट्स थे आप देखिए इंग्लिश के पास, वो इंग्लिश लोगों ने अपने पास रख लिया। आप चाहे वो कन्नार हुआ, वायनाड हुआ, कोयम्बतूर हुआ, द्वारपुरम हुआ या फिर सेरिंगापत्तनम, ये जितने इंपॉर्टेंट रीजन्स हैं आप देख सकते हैं ये ब्रिटिशर्स ने, ये ब्रिटिशर्स ने अपने अंडर दोबारा पूरा से कैप्चर किया। और जो न्यू स्टेट ऑफ मैसूर था वो मैंने आपको पहले ही बताया, जो वोडियार डायनेस्टी के माइनर सन थे कृष्ण राजा थ्री, उनको हैंडओवर कर दिया गया और उस पूरे रीजन को एक सब्सिडरी अलायंस के तौर पे अपने अंडर में रख लिया गया। आप देखिए 1831 में विलियम बेंटिक ने इस रीजन को मिस गवर्नेंस के तौर पे जो वोडियार डायनेस्टी से छीना और कंप्लीटली अपने अंडर लिया, लेकिन बाद में दोबारा से लॉर्ड रिपन ने उस किंगडम को, उसके रूलर को दोबारा से हैंड ओवर किया। तो ये तो थी Anglo Mysore वॉर की। आप देख सकते हैं कैसे धीरे धीरे मैसूर वॉर का जो जितने भी इवेंट्स थे, कैसे ब्रिटिशर्स ने दोबारा से जो फियर फैक्टर है उसको एक्सप्लॉइट किया, ठीक है। जितने बाकी रीजनल रूलर्स थे उनको अपनी साइड लिया, एक डिविजिव पॉलिसीज का जो अपना रेगुलर इंप्लीमेंटेशन है उसको जारी रखा और फाइनली मैसूर को अपने अंडर, अपने अंडर एक्वायर किया, ठीक है। ये तो था आज का वीडियो इस पूरे Anglo Mysore वॉर के। चार Anglo Mysore वॉर हुए, आपको मैंने जितने भी ट्रीटीज़ हुए उसके ऊपर बताया आपको, ठीक है। इसके बाद मैं आपको जो हमारे जो अगला जो वीडियो आएगा वो होगा मराठास। अगला जो, जो मेन किंगडम बचा था आ, इंडिया का जो सबसे पावरफुल किंगडम्स में वो था मराठास। और मराठास कैसे धीरे धीरे मराठास को अपने आ, मराठा किंगडम्स को कैसे अपने अंडर में लेते हैं ब्रिटिश, इसके ऊपर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।